हेलो एवरीवन, आपका एक बार फिर से वेलकम करते हैं आज के हमारे इस फ्रेश वीडियो पे। तो आज इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं mirae asset mid cap fund direct growth के बारे में। इसमें मैं आपसे डिस्कस करूंगा कि ये जो म्यूचुअल फंड है इसने पिछले एक साल, तीन साल, पाँच साल या फिर एनुअल रिटर्न क्या दिया है, आज के डेट में इसका एक एनएवी का प्राइस क्या है, ये कितने स्टार रेटिंग म्यूचुअल फंड है, इसमें आप मिनिमम एसआईपी अमाउंट क्या लगा सकते हैं और इसका फंड साइज क्या है। साथ ही साथ मैं आपसे डिस्कस करूंगा इसके अंदर कौन-कौन सा स्टॉक लिस्टेड है और अगर आप इस म्यूचुअल फंड के अंदर कुछ पैसा जमा किए होते तो पिछले एक साल, तीन साल, पाँच साल के अंदर आपको क्या रिटर्न देखने को मिलता। और लास्ट में मैं आपसे डिस्कस करूंगा कि क्या हमें mirae asset mid cap fund direct growth के अंदर इन्वेस्ट करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए। अगर आपने ऑलरेडी इन्वेस्ट किया है तो आगे आप अपना एसआईपी एवं लमसम को क्या करेंगे। Mirae asset mid cap fund direct growth ये एक इक्विटी म्यूचुअल फंड है जो कि मिड कैप कैटेगरी के अंदर आता है और ये एक moderate high risk mutual fund है। इसने जो पिछले एक साल में रिटर्न दिया है वो चवालीस पॉइंट एक तीन परसेंट का रिटर्न है। तीन साल के रिटर्न के ऊपर बात करें तो तीन साल में तेईस पॉइंट छह दो परसेंट का रिटर्न है। पाँच साल के रिटर्न के ऊपर बात करते हैं तो पाँच साल में तीस पॉइंट पाँच जीरो परसेंट का रिटर्न है। और अगर एनुअल रिटर्न की बात करें तो इनका एनुअल रिटर्न है तीस पॉइंट नौ एक परसेंट का। ध्यान देंगे अभी जो भी रिटर्न मैंने आपके साथ यहाँ पे डिस्कस किया ये इनका वन टाइम यानी कि लमसम का रिटर्न है। अगर आप एक बार में कुछ पैसा इन्वेस्ट करते तो आपको ये रिटर्न देखने को मिलता। अगर आप एसआईपी के थ्रू इन्वेस्टमेंट करेंगे तो रिटर्न आपको कुछ और मिल सकता है। क्या रिटर्न मिल सकता है ये चीज मैं इसी वीडियो के अंदर आपके साथ डिस्कस करूंगा। एनएवी के ऊपर बात करते हैं तो आज के डेट में इसका एक एनएवी का प्राइस है चालीस रुपया अट्ठाईस पैसा। रेटिंग की अगर बात करें तो ये two star rating mutual fund है। इसमें आप मिनिमम एसआईपी अमाउंट पाँच सौ रुपया लगा सकते हैं और इसका फंड साइज है सत्रह हजार पाँच सौ साठ करोड़ का। अब बात करते हैं कि अगर आप इस म्यूचुअल फंड के अंदर कुछ पैसा जमा करते तो फिर आपको क्या रिटर्न देखने को मिलता। इससे पहले अगर आपने अभी तक आप स्टॉक पे अपना अकाउंट ओपन नहीं किया और करना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने अपना demate account का रेफरल लिंक दिया है। अगर आप मेरे रेफरल लिंक से ज्वाइन करेंगे तो फिर आपको अकाउंट ओपनिंग या फिर अकाउंट मेंटेनेंस का कोई भी चार्ज नहीं देना होगा। अगर आप इस म्यूचुअल फंड के अंदर पाँच हज़ार रुपया पर मंथ जमा करते तो एक साल में आपका पैसा जमा होता साठ हज़ार, आपको मिलता इकहत्तर हज़ार आठ सौ पैंसठ रुपया, यानी एक साल में एसआईपी के थ्रू आपको बीस परसेंट का रिटर्न देखने को मिलता। तीन साल की बात करें तो तीन साल में आपका पैसा जमा होता एक लाख अस्सी हजार, आपको मिलता दो लाख चौरासी हजार एक सौ बयालीस रुपया, यानी तीन साल में आपको एसआईपी के थ्रू संतावन परसेंट का रिटर्न देखने को मिलता। और अगर बात करें पाँच साल का तो पाँच साल में आपका पैसा जमा होता तीन लाख, आपको मिलता छः लाख बासठ हजार पाँच सौ इक्यासी आठ सौ इक्यावन रुपया, यानी पाँच साल में एसआईपी के थ्रू आपको एक सौ बीस परसेंट का रिटर्न देखने को मिलता।
अब अगर बात करें कि इस म्यूचुअल फंड के अंदर अगर आप एक बार में एक लाख रुपया का लमसम करते तो फिर एक साल में आपका एक लाख रुपया एक लाख चवालीस हजार एक सौ तीस रुपया होता। तीन साल में आपका एक लाख रुपया एक लाख अट्ठासी हजार नौ सौ पंद्रह रुपया होता और पाँच साल में आपका एक लाख रुपया तीन लाख अठहत्तर हजार चार सौ अट्ठासी रुपया होता। होल्डिंग की अगर बात करें तो इसके अंदर जो टोटल स्टॉक लिस्टेड है वो टोटल सतहत्तर स्टॉक लिस्टेड है। अगर हम इसमें टॉप टेन और उसके सेक्टर वाइज डिस्कस करें तो पहला नाम आता है डिलीवरी लिमिटेड सर्विस क्षेत्र, Indian Bank financial, the Federal Bank Limited financial, Cummins India Limited capital goods, F S N e commerce ventures limited service, Axis Bank Limited financial, Indus Tower Limited communication, Tata Communication Limited communication, Oracle finance service software limited technology, Gland Pharma limited health care के क्षेत्र में है। अगर इसकी होल्डिंग एनालिसिस की बात करें तो इक्विटी पे अंठानवे पॉइंट छः और कैश पे है वन पॉइंट चार परसेंट। इसके इक्विटी सेक्टर लोकेशन की अगर बात करें तो अदर्स पे है तीस पॉइंट नौ, फाइनेंशियल पे पंद्रह पॉइंट दो, हेल्थ केयर बारह पॉइंट आठ, सर्विस दस, ऑटोमोबाइल नौ पॉइंट नौ, कंस्ट्रक्शन सात पॉइंट आठ, कैपिटल गुड्स सात पॉइंट चार और टेक्नोलॉजी पे है छः परसेंट। यानी कि अगर आप mirae asset mid cap fund के अंदर अपना पैसा इन्वेस्ट करते हैं तो आपका पैसा इन सारी कैटेगरी पे डिस्ट्रीब्यूट होकर के लगेगा। इनके एडवांस रेशियो की अगर बात करें तो इसका प्राइस टू अर्निंग रेशियो उनतीस पॉइंट जीरो नौ और पीबी रेशियो है चार पॉइंट दो एक। अगर आप इस म्यूचुअल फंड के अंदर अपना पैसा इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो फर्स्ट टाइम मिनिमम लमसम आपको पाँच हज़ार रुपये का करना होगा और अगर आप सेकंड टाइम भी लमसम करना चाहें तो सेकंड टाइम आप एक हज़ार का लमसम कर सकते हैं। अगर आप एसआईपी के थ्रू इसके अंदर इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो फिर आप पाँच सौ रुपया से आप अपना एसआईपी स्टार्ट कर सकते हैं। रिटर्न एंड रैंकिंग के ऊपर बात करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं mirae asset mid cap fund का फंड रिटर्न, जो कि है एक साल में चवालीस पॉइंट एक, तीन साल में तेईस पॉइंट छः, पाँच साल में तीस पॉइंट पाँच और एनुअल है तीस पॉइंट नौ का। वहीं पे इस कैटेगरी का जो एवरेज रिटर्न होता है यानी कि equity mid cap mutual fund का एक साल में बावन परसेंट, तीन साल में चौबीस पॉइंट पाँच, पाँच साल में अट्ठाईस पॉइंट तीन का है। तो यहाँ से देखेंगे ये म्यूचुअल फंड एक साल, तीन साल या फिर रिटर्न रैंकिंग की भी कैटेगरी पे देखेंगे तो ये अपने कैटेगरी एवरेज से रिटर्न में काफ़ी दूर है। हालांकि बात करें पाँच साल में तो पाँच साल में ये अपना कैटेगरी एवरेज से दो परसेंट के आसपास ज़्यादा रिटर्न दिया है। तो अगर आप इसके अंदर अपना इन्वेस्टमेंट का मन बना रहे हैं तो इसमें जो एसआईपी का टारगेट होना चाहिए वो होना चाहिए ग्यारह साल तक, और अगर आप लमसम करते हैं तो लमसम में टारगेट होना चाहिए छः साल। तो अगर आप इतने टाइम तक होल्ड करना चाहते हैं तो फिर आप इसके अंदर इन्वेस्टमेंट करेंगे।
अगर आप इतना टाइम तक आपका टारगेट नहीं है तो फिर आप किसी और मिड कैप mutual funds में अपना पैसा इन्वेस्ट कीजिए। तो किस पे करेंगे, इसके आसपास सिमिलर फंड्स मैं आपसे अभी डिस्कस कर रहा हूँ, तो आप उसके अंदर इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। जैसे कि आज के डेट में सबसे अच्छा जो मिड कैप mutual fund है वो है Motilal Oswal mid cap fund direct growth. Five star rating mutual fund है। एक साल का रिटर्न चौहत्तर पॉइंट चार, तीन साल का अड़तीस पॉइंट तीन और इसका फंड साइज है पंद्रह हजार नौ सौ चालीस करोड़ का। तो आप इन्वेस्ट कर सकते हैं Motilal Oswal mid cap fund direct growth के ऊपर। इनकी एक्सपेंस रेशियो के ऊपर बात करें तो इनका एक्सपेंस रेशियो जीरो पॉइंट पाँच आठ परसेंट का। एग्जिट लोड की बात करते हैं, अगर आप इन्वेस्ट किया हुआ पैसा एक साल के अंदर निकालेंगे तो फिर आपको एक परसेंट का एग्जिट लोड देना होगा। और स्टम्प ड्यूटी की बात करें तो स्टम्प ड्यूटी है zero point zero zero five percent. Tax implication की बात करते हैं, अगर आप इन्वेस्ट किया हुआ पैसा एक साल के अंदर निकालेंगे तो जो भी आपका रिटर्न होगा उस पर आपको बीस परसेंट का टैक्स पेमेंट करना पड़ेगा। अगर आप एक साल के बाद इससे अपना पैसा निकालते हैं, एक साल में अगर एक लाख पच्चीस हजार का रिटर्न बनता है तो फिर आपको साढ़े बारह परसेंट का टैक्स पेमेंट करना होगा। यानी कि शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन पे आपको बीस परसेंट टैक्स देना है और लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन पे आपको साढ़े बारह परसेंट का टैक्स पेमेंट करना है। इनकी fund house and investment objects की बात करें तो mirae asset mutual fund total asset पे इंडिया पे नंबर तेरह पे रैंक करता है। इसका टोटल असिस्ट अंडर मैनेजमेंट है एक लाख इक्यासी हजार सात सौ अंठावन करोड़ का। Mirae asset mid cap fund direct growth ये एक इक्विटी mutual fund है जो कि लॉन्च किया गया mirae asset mutual fund की तरफ से। अंकित जैन अभी इस फंड का करंट फंड मैनेजर है। इस फंड का करेंटली असिस्ट अंडर मैनेजमेंट है एक लाख इक्यासी हजार सात सौ अंठावन करोड़ का और लेटेस्ट में भी है चालीस रुपया अट्ठाईस पैसा। Mirae asset mid cap fund direct growth ये एक moderate high risk mutual fund है। इसमें मिनिमम एस I P amount पाँच सौ रुपया का सेट किया गया है और मिनिमम लमसम पाँच हजार रुपया का सेट किया गया है। अगर आप इन्वेस्ट किया हुआ पैसा एक साल के अंदर निकालेंगे तो फिर आपको एक परसेंट का एग्जिट लोड देना होगा। और इसकी फंड बेंचमार्क की अगर बात करें तो इसका फंड बेंचमार्क है Nifty mid cap 150 total return index. तो आज इस वीडियो के अंदर मैंने आपके साथ डिस्कस किया mirae asset mid cap fund के बारे में। फिर मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट को इस तरीके का वीडियो की अच्छी जानकारी को लेकर के।